हरियाणा सरकार के पहली से आठवीं तक के सभी स्कूलों को बंद किए जाने के आदेशों को लेकर फैडरेशन ऑफ प्राइवेट school welfare association Ambala ने विरोध जताया है। उनकी ओर से स्कूल की समस्याओं से संबंधित एक ज्ञापन अंबाला एसडीएम को सौंपा गया है। उनकी मांग है कि यदि सरकार सब कुछ खुला रखना चाहती है तो स्कूलों को बंद क्यों किया जा रहा है। कोरोना से बचने के लिए और भी तरीके हैं जिन्हें इस्तेमाल कर कोरोना जैसी बीमारी से बच सकते हैं। बता दें कि फैडरेशन of private schools welfare association Ambala ने आज अपनी मांगों को लेकर सभी जगह ज्ञापन दिए। फेडरेशन जिला अध्यक्ष आशुतोष गौड़ ने कहा कि हमारे एसोसिएशन ने पूरे हरियाणा में ब्लॉक स्तर पर एसडीएम को ज्ञापन दिए हैं, जिसमें मुख्य मांग यही है कि पिछले साल से स्कूल बंद थे, जिसका हमें काफी नुकसान हुआ था। यही नहीं, बच्चों की पढ़ाई का भी काफी नुकसान हुआ था। उन्होंने कहा कि ऑनलाइन क्लास हर बच्चा नहीं लगा पाता, जिससे उन्हें पढ़ाई में काफी नुकसान होता है। ऐसे में हम कैसे ऑनलाइन पढ़ाई की बात कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि जब सरकार सब कुछ खोल रही है तो स्कूल बंद क्यों किए जा रहे हैं, यह हमें समझ नहीं आ रहा। जबकि कुंभ में लाखों लोगों ने भाग लिया और बंगाल में चुनाव चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार को इस पर अवश्य विचार करना चाहिए।
नमस्कार, मेरा नाम आशुतोष गौड़ है। मैं फैडरेशन आफ प्राइवेट स्कूल haryana का अंबाला का अध्यक्ष हूँ।
आज आपने ज्ञापन
जैसा कि जी जैसा कि आप सब जानते हैं कि सरकार का आदेश आया है और 30 अप्रैल तक सरकार ने आठवीं तक के सभी स्कूल बंद कर दिए हैं। तो हमारी एसोसिएशन ने पूरे हरियाणा में ब्लॉक स्तर पर एसडीएम को ज्ञापन सौंपे हैं। उसी के तहत हमने भी आज अंबाला में एसडीएम साहब को ज्ञापन दिया है। हमारी मुख्य मांगें ये हैं कि पिछले 22 मार्च से स्कूल बंद थे लगातार, और सरकार जैसा कहती रही है हमने सरकार का लगातार साथ दिया है। जैसे भी सरकार ने आदेश दिया हमने आदेश सरकार के माने हैं, परंतु पिछले एक साल से स्कूल बंद होने की वजह से लास्ट से लास्ट ईयर के भी पैसे नहीं आए, इस साल भी पैसे नहीं आए। पैसे को छोड़िए कि अभी जो पिछले दिनों स्कूल खुले, जब बच्चे आए तो बहुत ज़्यादा लर्निंग लॉस बच्चों का हुआ है। गांव देहात में सब बच्चों के पास ना तो मोबाइल फ़ोन है, ना ही उनके पास लैपटॉप है, ना ही इंटरनेट कनेक्शन है। तो ऐसे में हम कैसे ऑनलाइन एजुकेशन की बात कर सकते हैं? और जो बहुत छोटे बच्चे हैं उनको लगातार बिठाना पढ़ाना बहुत ही बड़ी मुश्किल की बात है। सरकार लगातार ये बातें कर रही है कि जान भी जहान भी, कि सब कुछ खुलेगा, सब कुछ खोलना है। तो जब सब कुछ खुल रहा है, जब सारी जगह खुल रही है, तो फिर स्कूल ही बंद क्यों, ये हमें समझ में नहीं आता।
सीबीएसई ने दसवीं की रद्द की है, उसी तरह पे हरियाणा ने भी रद्द कर दिया, क्या कहेंगे?
देखिए, ऐसा है कि देखिए अभी जब पिछले दिनों आप जानते हैं कि कुंभ का कली मैं पढ़ रहा था कि 26 लाख लो, लाख लोगों ने कुंभ में हर की पौड़ी पे अपना स्नान किया। बंगाल के इलेक्शन लगातार चल रहे हैं। जब ये सब चीज़ें सोशल डिस्टेंसिंग के साथ हो सकती है तो एग्ज़ाम क्यों नहीं हो सकते थे? क्या घोड़े गधे में कोई डिफरेंस नहीं है? सब सबको प्रमोट कर दो, सबको आगे फिर ग्रेजुएशन की डिग्री दे देते हैं ऐसे तो। तो अगर मुझे लगता है कि कोई वर्केबल सॉल्यूशन निकल सकता था और सरकार को इस पर सोचना चाहिए, इस पर विचार करना चाहिए। स्कूलों के बारे में भी हमारा यही सरकार से गुजारिश है कि हमने लगातार साथ दिया है, हम अब भी सरकार की बातें मानने को तैयार हैं, लेकिन हफ्ते में छः दिन है। इवन मैं तो कहता हूँ संडे को भी स्कूल लग सकता है। सरकार बताए कि ऑड इवन का फार्मूला कर दे कि एक दिन ऑड रोल नंबर के बच्चे आएंगे, एक दिन इवन रोल नंबर के आएंगे। सरकार ऐसा कह दे कि एक दिन फर्स्ट के सेकंड के बच्चे आएंगे, अगले दिन थर्ड फोर्थ के आएंगे, फिर फिफ्थ सिक्स के आएंगे। खोलने के तरीके बताए, बंद करना तो बड़ा आसान है, कोई भी काम बंद किया जा सकता है, लेकिन खोलना बड़ा मुश्किल है। तो हमारी सरकार से गुजारिश है कि फेवरेबल पॉजिटिव माइंड रखते हुए, पॉजिटिव एटीट्यूड रखते हुए सरकार स्कूलों को खोले, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा लॉस हो गया, लर्निंग लॉस, बच्चे पिछले दो साल पीछे चले गए हैं, तो बहुत ज़्यादा।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।